कुछ काम की बातें और लिखते हैं। सबसे पहले लिखिए उद्देश्य, कानून क्यों लेकर आया गया। मीनवाइल कोई प्रश्न आपके हैं अभी और, इसमें से पूछते चलिए, एक एक टॉपिक हम कंप्लीट करते चलते हैं और आप इनको इस तरह से समझते चलेंगे तो बढ़िया हो जाएगा आपके लिए। तो ऊपर हेडिंग डले रहने दीजिए इंडियन Evidence एक्ट का, और आगे चलते हैं इसमें हम लेकर के। तो इंडियन Evidence एक्ट ऑब्जेक्ट, इसका उद्देश्य क्या है लिखिए। तो उद्देश्य में लिखा हुआ है आपके बेरेक में, आप देखें, to consolidate, define and amend law of evidence, ऐसा लिखा है। क्या क्या लिखा हुआ है? To consolidate, define and amend the law of evidence. मिला आपको? समेकित, परिभाषित और संशोधित करने के लिए। तो इससे बहुत कुछ क्लियर हो नहीं रहा है, हम इसको क्लियर करते हैं। हेडिंग डाल लें, मैं हेडिंग यहां कंटिन्यू करता हूं, भारतीय साक्ष्य विधि है ना, हेडिंग दिखता रहे 1872। तो आपने ऑब्जेक्ट क्या लिखे, उद्देश्य, इसका उद्देश्य क्या है अधिनियम का। तो तीन बातें हैं लिखिए। पहला क्या, टू कंसोलिडेट, कंसोलिडेट इसको लिखते हैं समेकन करना, समेकित करना, डिफाइन परिभाषित करना, और एक शब्दावली है अमेंड, संशोधित करना। इन तीन काम के लिए हमारा लॉ ऑफ Evidence लाया गया। इसका सीधा सा मतलब है कि आपको यह पता होना चाहिए कि इससे पहले भी इसका मतलब है कि कानून रहा होगा, तभी तो संशोधित हम कर रहे हैं। या दूसरी बात हम समझें कि परिभाषित कर रहे हैं तो कुछ बातें हैं जिनको डिफाइन करने की जरूरत महसूस हो रही थी। और तीसरी बात अमेंड, मतलब पहले से कुछ बातें लागू थी जिनको संशोधित करना था। तो हमारा जो लॉ ऑफ Evidence आया, इसके पहले भारत में आपको पता हो कि आ, 1857 का रिवॉल्ट हुआ, अठारह सत्तावन की क्रांति हो गई। 1857 के पहले 1855 में दूसरा लॉ कमीशन बन गया था। थोड़ी सी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताता हूं। पहला लॉ कमीशन कब बना? 1834 में। कब? 1834 में, जिसके चेयरपर्सन कौन थे? जॉर्ज बैबिंगटन मैकॉले साहब, लॉर्ड बैबिंगटन मैकॉले। तो बैबिंगटन मैकॉले जो थे ये बहुत बड़े विधिवेत्ता थे, कानून के जानकार थे, जिनको भारत बुलाया गया था। और मिलेट और एंडरसन इनके जो मेंबर्स थे ग्रुप में, इन लोगों ने बहुत सारे लॉज को ड्राफ्ट करने की कोशिश की, इन्फोर्स नहीं हुआ कुछ भी। जैसे IPC बन गई थी 1830, 36 में ड्राफ्ट आ गया था, लेकिन लागू हुआ क्या? नहीं हुआ।
उसका रीजन है कि भारत में तब तक ब्रिटिश जो इंडिया कंपनी थी उसका शासन था, आपको ये पता होना चाहिए। तब तक अंग्रेजों का शासन डायरेक्ट नहीं था, क्राउन, ब्रिटिश क्राउन जो है वहां का राजशाही का शासन भारत में नहीं था। ये कब आया? 1858 में, अठारह सौ सत्तावन का जब रिवॉल्ट हुआ तो ये जो पूरा का पूरा सत्ता है, जो पावर था, वो किसको दे दिया गया? क्राउन को, या कहें क्राउन ने ले लिया, ब्रिटिश क्राउन ने। उनको ये लग रहा था कि अब ये जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी है ये संभाल पाएगी नहीं। क्यों नहीं संभाल पाएगी? क्योंकि 1857 का बड़ा विद्रोह था। आपको पता हो, झांसी की रानी से लेकर तात्या टोपे तक और इधर बेगम हजरत महल से लेकर के दिल्ली में बहादुर शाह जफर तक उसमें उतर पड़े थे। आ, कई जगह हमको पढ़ने के लिए मिलता है कि सैनिक विद्रोह था। कैसा? सिपॉय म्यूटिनी, रिबेल का एक्ट था एक, जहां पर मंगल पांडे और कुछ लोग ने रिबेलियन एक्ट किया था। ऐसी वाली कहानी पढ़ने के लिए मिलती है। लेकिन पूरे भारत को जब देखते हैं हम कि बेगम हजरत महल से लेकर के बहादुर शाह जफर तक जब उसमें शामिल थे, झांसी की रानी से लेकर तात्या टोपे तक जब उसमें शामिल थे, तो लगता है ये सैनिक विद्रोह नहीं था, कुछ बड़ा था। अमेरिका के जो न्यूज़पेपर्स हैं उस समय के, वहां ये पब्लिश हुआ था स्वतंत्रता संग्राम के नाम पर, फ्रीडम मूवमेंट। तो दो तरह के लोग हैं, कुछ कहते हैं फ्रीडम मूवमेंट है, कुछ कहते हैं ये सिपॉय म्यूटिनी थी, एक विद्रोह था। लेकिन जैसा भी हो, हम इसको कैसे सेलिब्रेट करते हैं? पहला स्वतंत्रता संग्राम, भारत का पहला फ्रीडम मूवमेंट था, ये आपको पता होना चाहिए। 1857, 1858 में जैसे ही क्राउन के हाथ में गया पूरा का पूरा पावर, तो क्राउन को ये लगा कि बिना नियम कानून के देश को संभालना आसान नहीं है। अरे बिना नियम कानून के संभाल पाएंगे क्या? बिना नियम कानून के तो चार लोगों को संभालना मुश्किल हो जाए। तो फटाफट क्या किया उन्होंने, जो ड्राफ्ट तैयार थे उनको रिवाइज करके लॉज लाते चले गए। 1860, 1861, 1862, 1863, हर साल कोई कोई कानून आ रहे थे। 1860 में सबसे पहले IPC आ गई, 1861 में हमारी सीआरपीसी आ गई, 1859 में ही हमारी सीपीसी का पहला लॉ आ गया जो बाद में 1908 में अमेंड हुआ। हमारा जो एविडेंस एक्ट है इसको बनाने के लिए बुलाए गए थे sir John, sir Henry Summerman. क्या नाम था? इनको भी आपको जानना चाहिए, कोई इनका नाम लेवा नहीं है बेचारे का, मैं इनको याद करता रहता हूं, हेनरी समरमैन। जैसे IPC किसने ड्राफ्ट किया तो हम पढ़ते हैं मैकॉले साहब ने, जबकि आपकी जानकारी के लिए IPC ड्राफ्ट होकर 1836 में आ गई थी। उसमें अमेंडमेंट किया, सुधार किया as per the need of the country, उनका नाम था सर बर्नेस पिकॉक। क्या नाम था? तब जाके 1860 में वो लागू हुआ। ठीक वैसे ही सर हेनरी समरमैन, ये ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज से संबद्ध रहे, कानून के बहुत बड़े जानकार थे और इनको कई बार इंडिया के लिए बुलावा गया कि आप इंडिया में आइए, और इतने विद्वान थे कि मना, ब्रिटिश क्राउन को मना कर देते थे कि मैं आऊँगा नहीं। लेकिन जब ये भारत में आए 1861, 1862 में ये भारत में आए, पाँच साल का इनका काम था, पाँच साल के लिए भारत आए थे। लेकिन कहानी पढ़ने के लिए मिलती है कि भारत इनको इतना अच्छा लगा कि उन्होंने खुद एप्लीकेशन लिख करके एक्सटेंड करवाया कि मेरा कार्यकाल बढ़ाया जाए, और 1869 तक ये भारत में रहे। कब तक?
तो पहला ड्राफ्ट अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, पूछा जाता है the first draft of Indian Evidence Act is presented by whom, किसने पहला ड्राफ्ट दिया था? तो पहला ड्राफ्ट देने वाले का नाम है सर हेनरी समरमेन। प्रोफेसर थे लॉ के, बहुत बड़े जानकार थे, लॉ स्कॉलर थे, लेकिन कुछ इनकी में कमियां थीं। जैसे मैंने बताया कि मैकॉले साहब का जो ड्राफ्ट था IPC का, उसमें कुछ कमियां थीं, बर्नेस पिकॉक ने उसको करेक्ट किया और वापस से नई IPC आई। वैसे ही इन्होंने जो ड्राफ्ट दिया था वो as per the circumstances and condition of the country, Bharat के हिसाब से अप्रोप्रिएट नहीं माना गया। तो बाद में वापस से ड्राफ्ट को अमेंड करने के लिए बुलाया गया किसको? सर जेम्स फिट्ज स्टीफन को। इनको, इनका पूरा नाम था, इनका भी नाम लिखें आप, जेम्स फिट्ज जेम्स स्टीफन, ऐसा पूरा नाम था इनका। इन्होंने नया ड्राफ्ट बनाया, नया ड्राफ्ट तैयार किया। तब तक ये इनकी लिखी हुई किताब the law of evidence पूरे विश्व भर में धूम मचा रही थी कि कानून के ऐसे ऐसे नियम इन्होंने बताए कि लोगों के दिमाग के धागे खुल गए, जिन पर कुछ पर हम चर्चा करेंगे, है ना। और क्रिमिनल लॉ पर भी बड़ा काम किया था इन्होंने। ये भी लॉ स्कॉलर थे, विधिवेत्ता थे। इन्होंने जब ड्राफ्ट दिया अपना तो ये 15 मार्च 1872 को एक्सेप्ट हुआ। कितने मार्च को? फिफ्टींथ ऑफ मार्च 1872 को एक्सेप्ट हुआ ये, जो बाद में इन्फोर्स कब हुआ? फर्स्ट ऑफ सितंबर 1872 को, 1 सितंबर 1872 से लागू हुआ। तो दो डेट आपको याद रखना चाहिए, 15 मार्च का कौन सा और फर्स्ट ऑफ सितंबर, 1 सितंबर, ये दो डेट। साल कौन सा है? 1872, 1872। इस साल में जो है जाकर के ये लागू हुआ। और लॉ कमीशन कौन सा चल रहा था? जॉन रोमिली साहब का ही थर्ड लॉ कमीशन चल रहा था, ठीक है। चेयरपर्सन कौन थे? जॉन रोमिली साहब, जो कब आए थे? 1855 में। तो सेकेंड लॉ कमीशन तब बन गया था, थर्ड लॉ कमीशन बनाया गया, उसमें भी उनको ही रखा गया था। तो ये ड्राफ्ट आया और इसका, इसमें मैंने बताया तब तक पूरे देश में मोहम्मडन लॉ चल रहा था। कौन सा कानून? मुस्लिम विधि। मतलब IPC आ गई, सीआरपीसी आ गई, उसके बाद भी एविडेंस के लिए कौन सा लॉ चल रहा था? मुस्लिम विधि। और मुस्लिम विधि के कुछ नियम उस समय के हिसाब से हो सकता है अच्छे हों, लेकिन जब ये अंग्रेज आ गए इनको लगा ये अजीब सा है, और आज भी आपको अजीब सा लगेगा कि एक अगर महिला है कोई सबूत देती है एक पुरुष के बदले में, तो पुरुष का ज़्यादा वेटेज है, महिला का कम वेटेज है। मतलब एक पुरुष, एक मेल पर्सन के एविडेंस को क्वैश करने के लिए, रिबट करने के लिए दो फीमेल चाहिए। कितने? तो सबूत को, विटनेस को गिना जाता था। क्या किया जाता था? काउंट किया जाता था। और मान लेते हैं कि कोई रेप या एडल्ट्री वाला मैटर है तो कम से कम चार महिलाओं का गवाह चाहिए था।
अरे कहां से लाएंगे इतने गवाह? क्योंकि आदमी अपराध करता है या कोई विक्टिम किसी ऑफेंस में पड़ता है तो विटनेस देखकर थोड़ी ना पड़ता है चार लोग हैं तो आ तू ऑफेंस कर, फिर ये साबित कर पाएंगे। इंग्लिश लॉ का नियम क्या था? इंग्लिश लॉ का नियम यह था कि विटनेस को काउंट नहीं किया जाएगा, इसको वे किया जाएगा, सबूत को तौला जाएगा। मतलब ये कि एक आई विटनेस है और बदले में कोई आई विटनेस नहीं है, लेकिन सर्कमस्टेंशियल विटनेस जो है, एविडेंस है, उसका वेट इतना ज्यादा है कि आप उसको मान सकते हो। तो साक्ष्यों की कितनी संख्या चाहिए? 134 एविडेंस एक्ट, कौन सी धारा? 134। क्या कहती है कितने साक्षी चाहिए डकैती को साबित करने के लिए? पांच। पांच नहीं चाहिए। सामान्य आशय को साबित करने के लिए कम से कम दो, विधि विरुद्ध जमाओं को साबित करने के लिए कम से कम पांच। ऐसा नहीं है। हाँ, तो IPC को एविडेंस में मिला मत लेना, कोई नंबर नहीं चाहिए। मतलब कोई आई विटनेस ना हो तो भी साबित कर सकते हैं क्या? हाँ, कैसे साबित करेंगे? परिस्थिति जन्य साक्ष्य, सर्कमस्टेंशियल, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस से या एक्सपर्ट एविडेंस, विशेषज्ञ को बुलाएंगे। क्लियर बात है? तो ऐसी बहुत सारी कमियां थी जिनको दूर किया जाना था, इसलिए एक शब्द है यहां पर मैं संशोधन, मतलब पहले से जो कानून लागू था उसमें कुछ चीजों को बदला जाना, परिभाषित कुछ शब्दों को परिभाषित करना था जो हम समझेंगे आगे। जैसे तीन तरह के शब्द हैं जिनके आसपास हमारा एविडेंस एक्ट घूमता है। एक है रेलेवेंट, क्या शब्द है? रेलेवेंट, सुसंगत। एक है इररेलेवेंट, इररेलेवेंट होता है विसंगत, क्या होता है? और एक है इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट होता है असंगत। सुसंगत, विसंगत, असंगत। इंग्लिश वालों को इन तीनों शब्दों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हिंदी वालों तुम्हारे लिए मैं हूं, तुम टेंशन लो मत, है ना? क्योंकि किताबों में भी मैंने बताया आपकी टेक्स्ट बुक में इररिलेवेंट को असंगत लिखा हुआ मिलता है। इतना बड़ा मिस्टेक करते हैं लिखने वाले, क्योंकि असंगत और विसंगत सुनने में एक समान लगते हैं। हैं क्या ये मैं समझाऊं आपको। जब हम कहते हैं कोई फैक्ट रेलेवेंट है, क्या है? सुसंगत है, इसका मतलब है कि वो किसी बात से जुड़ा हुआ है। रिलेवेंट का मतलब होता है कनेक्टेड। क्या? कनेक्टेड। कोई बात, कोई, कोई खाना, कुछ पीना, कुछ करना, what ever is connected. एक चीज जब दूसरे से जुड़ी हुई हो हम कहते हैं ये रिलेवेंट है। क्या है? जैसे एग्जाम्पल के लिए किसी को पूछा कि भैया रात को 12 बजे आप 1 नवंबर को कहां थे, और वो बता रहा है कि पिछले 10 साल में 10 स्टेट घूम चुका है। क्या बकवास कर रहा है वो? क्वेश्चन क्या है? रात को 12 बजे वो कहां था? वो क्या बता रहा है? पिछले 10 साल में कहां कहां घूमा है। ये कैसी बात कर रहा है? जिसका कोई जुड़ाव ही नहीं है, जिसका मामले से कुछ लेना देना ही नहीं है। आप उसको पूछ रहे हो कि कल खाने में क्या खाया था, और वो बता रहा है कि एक फिल्म देखी बड़ी अच्छी थी।
कुछ भी बकवास कर रहा है ये। हाँ, पुष्पा देख ली तो कुछ भी बकवास कर रहा है। तो इररिलेवेंट मींस बकवास, which has no relevancy, which is not at all connected, ये जुड़ा ही हुआ नहीं है। फिर एक तीसरा है इनकंसिस्टेंट, असंगत। ये बात जुड़ी हुई तो नहीं है, ठीक है, लेकिन इतनी अपोजिट है कि रिलेवेंट फैक्ट के एग्जिस्टेंस को ही इंप्रॉबेबल बना देती है। वो जो सुसंगत तथ्य था उसके अस्तित्व को ही समाप्त कर देती है। जैसे पूछा यही गया था कि रात को 12 बजे कल वो भंवरकुआं चौराहे पर था क्या, क्वेश्चन ये है, तो उसको क्या बताना चाहिए, हाँ था या नहीं था। वो कह रहा है कि आज सुबह तक पिछले 6 महीने से वो लाहौर में था। ये बात है तो जुड़ी हुई नहीं, लेकिन इतनी इनकंसिस्टेंट है कि वो इस बात की प्रोबेबिलिटी को इंपॉसिबल बना देती है कि कल रात 12 बजे वो भंवरकुआं चौराहा। बोल रहा है आज सुबह मैं वापस आया हूं लाहौर से 5 बजे की फ्लाइट से, और ये बात क्या है, ये इनकंसिस्टेंट है, और क्योंकि ये इनकंसिस्टेंट है ये रिलेवेंट हो जाती है सेक्शन 11 में, धारा 11 में जाकर के। तो असंगत तथ्य एक तरह से सुसंगत होते हैं। तो ये दो तरह के तथ्य क्या हैं, ये नहीं जुड़ा होकर जुड़ा हुआ है और इसका कुछ लेना देना ही नहीं है। इररिलेवेंट मतलब बकवास, क्या बकवास। विसंगत, आम बोलचाल में कहते हैं बेतुकी बात। क्या शब्द है? बेतुकी बात कर रहे हो यार, तुम सुना होगा ऐसा बोलते हुए। वो बोलना चाह रहा है you are giving irrelevant fact my lord, ऐसा बोलना चाह रहा है वो, लेकिन विधिक शब्दावली नहीं पता तो कैसा बोलता है, बेतुकी बात कर रहे हो यार तुम। तो बेतुकी बात क्या है, जिसका लेना देना ही नहीं है। इन तीन शब्दों के आसपास घूमेगा ये। ऐसे कई सारे शब्द हैं जिनको डेफिनेशन आवश्यक था, डिफाइन करना आवश्यक था, और उसको परिभाषित करने के लिए हम क्या लेकर आए, हमारा एविडेंस एक्ट। तो कंसोलिडेट का मतलब लिखें, लिखना consolidate means, consolidate means to combine और unify. To consolidate means to combine और unify into one mass और बॉडी। समेकन का मतलब होता है इकट्ठा करना, यूनिफाई इनटू वन मास और बॉडी, इकट्ठा करना, एकत्रित करना, एक जगह करना, कंसोलिडेट। ये लिखा है सबसे पहले कंसोलिडेट, समेकन। लिखिए डिफाइन में, by the help of law of evidence, by the help of law of evidence, साक्ष्य विधि की मदद से, द जज separates wheat from the chaff. By the help of law of evidence, the judge separates wheat from the chaff. Among the mass of facts, that are brought before them. साक्ष्य विधि की मदद से न्यायाधीश गेहूँ में से भूसे, भूसे में से गेहूँ को अलग करना करता है। By the help of law of evidence जज separates wheat from the chaff, C H A double F, among the mass of facts that are brought before them. साक्ष्य विधि की मदद से न्यायाधीश भूसे में से गेहूँ को अलग करता है। So that, so, so the terms must be specifically defined. अतः शब्दावलियों को विशेषतः या विनिर्दिष्टतः परिभाषित किया जाना चाहिए। So the terms must be specifically defined. अतः शब्दावलियों को विनिर्दिष्टतः विशेषतः परिभाषित किया जाना चाहिए, जिनको कि यहां परिभाषित किया गया है। तीसरी शब्दावली है टू अमेंड, संशोधन शब्द है, ठीक है। तो लिखें, the first draft was prepared by Sir Henry Summerman. पहला जो ड्राफ्ट है वो हेनरी समरमैन द्वारा लाया गया, which is amended by Sir James Fitzstephen, जिसे बाद में सर जेम्स फिट्ज़स्टीफन द्वारा संशोधित किया गया। जेम्स फिट्ज़स्टीफन द्वारा संशोधित किया गया। The assent of the Governor General was received on 15th of March 1872. Governor General की सहमति 15 मार्च 1872 को मिली। 15th of March 1872 Governor General की सहमति 15 मार्च 1872 को मिली। Came into force on 1st of September 1872. 15 सितंबर, सॉरी, 1 सितंबर 1872 को प्रवर्तन में आया। कब प्रवर्तन में आया? फर्स्ट सितंबर 1872 को 1872 में ये प्रवर्तन में आया। आप इसे भी लिख लें और इसे जानें। एक प्रश्न जो आपके एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है वो भी आप जानकारी में ले लें और ये आपको नोट करना चाहिए। लिखें, इसका अधिनियम संख्यांक, the act number of Indian Evidence Act, भारतीय साक्ष्य विधि का अधिनियम संख्यांक एक है, वन। तो एक्ट नंबर क्या होता है आप ये भी जानें। जब कभी हम एक्ट नंबर की बात करते हैं, इसका सीधा सा मतलब है कि किसी एक साल में पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर से जितने कानून प्राप्त पारित हुए उनमें से इसका कौन सा नंबर था। तो एक्ट नंबर वन का मतलब है कि उस साल सबसे पहला कानून यही पारित हुआ, ठीक है, उससे पहले और कोई कानून, सितंबर तक कोई कानून नहीं आया था। इसका मतलब यह है जनवरी से सितंबर तक पहला कानून कौन सा आया? Indian Evidence Act, इसलिए इसका एक्ट नंबर कितना है? वन। अधिनियम संख्यांक एक है, आप इससे भूले नहीं। चलो मैं आगे, ठीक है, लिखिए the work plan of Evidence Act, अधिनियम की कार्य योजना, the work plan of Evidence Act, अधिनियम की कार्य योजना। लिखना, this act is divided into three parts, यह अधिनियम तीन भागों में, इलेवन चैप्टर्स, ग्यारह अध्यायों में, और एक सौ ग्यारह, एक सौ सड़सठ धाराओं, वन सिक्सटी सेवन सेक्शंस में बटा हुआ है। ठीक, लिखिए पार्ट वन, क्या क्या लिखा? तीन भागों में, ग्यारह अध्यायों में, एक सौ सड़सठ धाराओं में, three parts, eleven chapters and one sixty seven sections में ये बटा हुआ है। पार्ट वन में लिखिए, पार्ट वन का नाम है ऑफ रिलेवेंसी। क्या नाम है? ऑफ रिलेवेंसी, सुसंगतता के विषय में, ऐसा इसका नाम है। ये दो चैप्टर में डिवाइडेड है, एक है chapter one which talks about the preliminary. Preliminary जो है इसका मतलब है प्रारंभिक। क्या मतलब है इसका? इसमें सेक्शन वन है, सेक्शन टू रिपील्ड हो गया है, सेक्शन थ्री है जिसमें डेफिनेशन है, सेक्शन फोर में भी कुछ शब्दों को ही डिफाइन किया गया है। चैप्टर टू में चलिए, चैप्टर टू में जब हम जाएँगे तो यहां पर मैं, इसका नाम ही है ऑफ रिलेवेंसी, और ये बात करता है रिलेवेंसी ऑफ फैक्ट के बारे में, रिलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स। तो यहां लिखिए प्रारंभिक, क्या लिखिए हिंदी वालों, और यहां लिखिए सुसंगतता के विषय में। काहे के विषय में? सुसंगतता। अभी हम बात कर रहे थे रिलेवेंसी, इरिलेवेंसी और इनकंसिस्टेंसी के बारे में, ये क्या है हम समझेंगे सुसंगतता के विषय में। सेक्शन सिक्स से फिफ्टी फाइव तक ये जाता है, धारा छह से पचपन तक। और अगर हम बात करें तो पूरे साक्ष्य विधि की आत्मा यही है, the soul of Evidence Act. किसने कहा?
मैंने ही कहा है। हाँ, सौ साल बाद कौन जाने तुम कोट करो, तुम्हारे बच्चे कोट करेंगे कि किसने कहा। तो किसी ऑस्टिन वॉस्टिन सामन वामन ने नहीं कहा। मेरा ऐसा समझना है कि ये इसकी आत्मा है, क्योंकि अगर आपके एविडेंस एक्ट से पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं तो दस क्वेश्चन इसी चैप्टर से आएँगे। कितने? इतना वेटेज है इसका। और पूरा एविडेंस एक्ट इसके ही आसपास घूमता है, चैप्टर टू के आसपास। ठीक है, फिर लिखिए पार्ट टू, अध्याय दो। अध्याय दो का नाम है ऑन, सॉरी पार्ट टू का नाम है ऑन प्रूफ। जो भाग दो है वो है सबूत के विषय में। इसमें मिलेगा आपको चैप्टर थ्री, लिखते जाइए मेरे साथ में। Facts need not to be proved, तथ्य जिन्हें साबित करना आवश्यक नहीं है। Need not to be proved, तथ्य जिन्हें साबित करना आवश्यक नहीं है। चैप्टर थ्री में चलिए, it talks about on oral evidence, मौखिक साक्ष्य के विषय में इसमें हम बात करेंगे, जिसमें सेक्शन 60 आएगा जो मैंने आपको बताया था, लिखा है मौखिक साक्ष्य प्रत्यक्ष होना चाहिए। 59 भी आएगा जो कहता है कि एक बार कोई बात अगर लिख दी गई है तो बोलकर साबित नहीं किया जा सकता, whatever is in writing must be proved by writing itself. Chapter four, chapter five में चलिए, ऑफ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, ये बात कर रहा है दस्तावेजी साक्ष्य के बारे में, दस्तावेजी साक्ष्य। और चैप्टर सिक्स का लेना देना भी इससे ही है, दस्तावेजी साक्ष्य के बारे में, जो कि ओरल एविडेंस के एक्सक्लूजन के बारे में बात करता है। Oral evidence must be excluded. पांच और छह का लेना देना दस्तावेजी साक्ष्य से, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस से। <clears throat> पांच बता रहा है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को प्रूव कैसे करेंगे, प्राइमरी डॉक्यूमेंट सेकेंडरी डॉक्यूमेंट की कहानी में आपको मिलेगी। और चैप्टर सिक्स बता रहा है कि जब कभी डॉक्यूमेंट एग्जिस्टेंस में है तो ओरल एविडेंस एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, मौखिक साक्ष्य का अपवर्जन कर दिया जाएगा। तो ये कहता है कौन से तथ्य हैं जिनको साबित करना आवश्यक नहीं है, मौखिक साक्ष्य के बारे में, दस्तावेजी साक्ष्य, और यह मौखिक साक्ष्य का अपवर्जन, पार्ट टू। फिर चलें हम पार्ट थ्री में, आखिरी भाग है ये पार्ट थ्री, और production and effects of evidence के बारे में बात करता है, साक्ष्य कैसे प्रस्तुत किए जाएंगे और उनका प्रभाव क्या होगा। प्रोडक्शन एंड इफेक्ट्स किसका, ऑफ एविडेंस, साक्ष्य के प्रस्तुतिकरण और प्रभाव के बारे में। ठीक, चैप्टर सेवन इसमें आएगा। चैप्टर सेवन में चलिए, ये कह रहा है बर्डन ऑफ प्रूफ के बारे में बात कर रहा है, सबूत का भार किस पर होगा, सबूत कैसे कौन प्रूव करेगा, किसको साबित करना होगा। चैप्टर एट में चलेंगे तो ये बात कर रहा है डॉक्ट्रिन ऑफ एस्टॉपल के बारे में। एस्टॉपल होता है विबंध का सिद्धांत।
बड़ा काम का चैप्टर है ये, chapter eight doctrine of estoppel. Chapter nine साक्ष्यों, सबूतों के बारे में है, साक्षियों के बारे में। चैप्टर नाइन ऑफ विटनेस, तो विटनेस का क्रम कैसे होगा, उनका एग्जामिनेशन कैसे किया जाएगा, ये पढ़ेंगे हम चैप्टर टेन में। Chapter ten examination of witness के बारे में बात करता है, साक्षियों की परीक्षा के बारे में। और चैप्टर इलेवन जो है, इसमें सिर्फ एक धारा है, धारा एक सौ सड़सठ, जो बात करता है इम्प्रॉपर एडमिशन और रिजेक्शन ऑफ Evidence का क्या इंपैक्ट होगा। मतलब सबूत जिनको नहीं लेना चाहिए था ले लिया आपने बीइंग अ जज, और नहीं लेना, लेना चाहिए था उसको नहीं लिया तो उसका क्या, क्या इंपैक्ट होगा। तो चैप्टर इलेवन आखिरी चैप्टर है जो बात कर रहा है improper rejection and admission of fact के बारे में, एडमिशन ऑफ Evidence। तो ये कहानी आपको समझनी चाहिए, ये आपको जानना चाहिए। मेरा मेजरमेंट थोड़ा ख़राब हो गया तो ऊपर बड़ा लिख दिया, नीचे बहुत छोटा हो गया, लेकिन तीनों ही पार्ट मैंने लिख दिया है यहाँ पर मैं। इन तीन पार्ट को हम समझेंगे, ठीक है। तो वर्क प्लान समझ में आया कैसा है, क्या क्या पढ़ा हमने? ये तीन इलेवन चैप्टर्स में डिवाइडेड है, आपको याद हो गया होगा अभी तक, है ना, भूल नहीं जाना आप। कई बार ऐसा होता है इंटरव्यू के समय पूछा जाता है आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है भैया, और बोले कि लॉ ऑफ Evidence। अब अगला यही पूछ लेता है कि पार्ट थ्री में क्या क्या है, कितने पार्ट हैं, याद ही नहीं, ये तो कभी पढ़ा ही नहीं। आप तो पूछो सुसंगत क्या है, विसंगत क्या है, असंगत क्या है, आप तो डॉक्यूमेंट्री Evidence के बारे में पूछो, क्या पूछ रहा है, कितने पार्ट हैं, तो पता चला तीन हैं। अच्छा कितने चैप्टर्स हैं, तो ध्यान में नहीं आ रहा कि ये ट्वेंटी थ्री हैं या फिर थर्टी सेवन है कि कितने हैं, हमारा दिमाग कहीं और घूम रहा है। अच्छा जैसे ही पार्ट पूछे तो पार्ट हमको याद आता है कॉन्स्टिट्यूशन का, फिर दिमाग में आता है पता नहीं बाईस हैं कि चौबीस हैं, कितना हो गया, उसमें भी कंफ्यूजन बढ़ा है। तो ध्यान रखना तीन भाग हैं, एक सौ सड़सठ धाराएँ हैं और ग्यारह अध्याय हैं। इतना आप याद रख लोगे तो काम हो जाएगा। चलें आगे, अभी तक समझ में आ रही है कहानी, ठीक है। अगला हेडिंग डालिए और लिखिए लॉ क्वेश्चन लिखिए, साक्ष्य विधि प्रक्रियात्मक विधि है या मौलिक विधि है, मूल विधि है? साक्ष्य विधि है क्या, ऐसा लिखिए। हिंदी वालों लिखिए क्या बला है ये।
अच्छा, आपको बता दूं मैं, जब हम एविडेंस एक्ट की बात करते हैं तो लीगल फ्रेटर्निटी में जो कानून के जानकार लोग हैं, विद्वान लोग हैं, पढ़ाने और पढ़ने वाले लोग हैं, इसको सबसे कठिनतम कानून माना जाता है। क्या माना जाता है? टफ। उसका कारण है कि इसमें फैक्ट्स नहीं है, जबकि लॉ के एविडेंस किस बारे में बात कर रहा है? इसमें फैक्ट्स नहीं, इसमें सिर्फ कॉन्सेप्ट्स हैं। क्या है? It is all about conceptual thinking and analytical thinking. इसमें रटने जैसा कुछ भी नहीं। अगर समझ में आ गया तो बहुत बढ़िया, नहीं समझ में आया तो जिंदगी कट जाए, नहीं समझ में आने वाली बात। क्योंकि जहां कहीं कुछ लिखा है कि ऐसा होगा, वहीं कहीं लिखा होगा कि ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। वही वही बात जैसे सेक्शन फाइव कहता है कि कोर्ट में सिर्फ रिलेवेंट फैक्ट के बारे में बात करेंगे और फैक्ट इन इशू के बारे में बात करेंगे, सुसंगत तथ्य के बारे में, विवाद्यक के बारे में। एक सौ पैंसठ धारा कहती है जो पूछना है पूछो, इररिलेवेंट पूछ लो ना, क्या दिक्कत है। एक सौ पैंसठ में ही लिखा है अगर आप जजमेंट देंगे तो रिलेवेंट फैक्ट पर बेस्ड होना चाहिए। एक सौ सरसठ कहता है इररिलेवेंट पर बेस्ड हो तो भी चलेगा। सेक्शन 24 कहता है कि धमकाया किसी को, डराया किसी को और कन्फेशन लिया है तो इररिलेवेंट है। 28 कहता है चलेगा, कोई बात नहीं। 25 कह रहा है पुलिस के सामने कोई भी कन्फेशन रिलेवेंट नहीं। 26 कह रहा है कैसे नहीं चलेगा। मतलब वही बात जो एक जगह लिख दी गई है उसका काट या उसका रेबट करना या उसके अगेंस्ट कोई बात कहीं ना कहीं लिखी है, हमको बस ये फाइंड आउट करना है कि कहां क्या लिखा है। जैसे 146 सेक्शन हमारे पास में जो कहता है कि जब आप क्रॉस एग्जामिनेशन करेंगे कोर्ट में तो आप कैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछो जो तुम्हारा मन हो। विटनेस के कैरेक्टर को असेसिनेट कर सकते हैं क्या, मतलब चरित्र पर लांछन लगा सकते हैं क्या? अरे लगाओ, किसने रोका तुम्हें? तो कैसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, जैसा तुमको मन हो वैसा पूछो, उसके चरित्र को धक्का लगाओ, पूछो कौन क्या कर रहा है जमाने में, वो कैसा आदमी, उसकी विश्वसनीयता को तार तार कर दो। 152 कैसा है? नहीं कर सकते ऐसा, don't do this. Scandalous question can not be asked, कलंकात्मक प्रश्न नहीं पूछ सकते, ऑब्सीन अश्लील बातें नहीं कर सकते। 146 कह रहा है जो करना है करो, करना क्या है फिर? यही समझना है इस एविडेंस एक्ट में। अगर आप इनको ठीक से समझ लेंगे तो आपको काम कहां पर आएगा? आपको काम आएगा जब आप मार्शलिंग के बाद जब उसको इवेल्युएट करते हो, क्या करते हो? क्रमबंधन के बाद जब साक्ष्य का मूल्यांकन करते हो, उस मूल्यांकन के समय काम में आएगा और आपको सारे सेक्शन पता हो। और जो हमारा लॉ ऑफ एविडेंस है उसे हम लेक्स फोरी लॉ कहते हैं। अभी समझाता हूं वो क्या है। पहले तो हम ये समझ लें कि ये है क्या बला, क्या लिखा आपने, साक्ष्य विधि क्या बला है। तो लॉ को हम कई तरह से डिवाइड करते हैं, ये बातें भी और आप समझ लो, जिसमें से एक है सब्सटेंटिव लॉ और एक है प्रोसीजरल लॉ। कैसा कैसा लॉ है, मैं ऐसा लिख देता हूं लॉ, है ना। लॉ का क्या मतलब होता है?
लॉ का मतलब होता है सेट ऑफ रूल्स। क्या मतलब होता है? नियमों का संग्रह, जिसमें कुछ करना और कुछ नहीं करने के बारे में बताया गया, that is law, है ना। ये भी बात आप समझ लो कहानी। इसका एक बड़ा भाई होता है, वो होता है स्टेच्यूट। क्या होता है? अरे ये शब्द भी समझ लो यार, आज तो तुम, आज मेरे मन में ये सब समझाने का है, तुम सब समझ लो। स्टेच्यूट क्या होता है? ऐसा स्पेलिंग है ना इसका, स्टेच्यूट, संविधि। एक है विधि और एक है संविधि, दोनों बहनें जैसी मालूम पड़ रही है। लॉ छोटी बहन, भाई बोल दिया मैंने उसको, संविधि बड़ी बहन। तो set of rules can be made by anyone. जैसे हमने एक नियम बना दिया, आप कितने बजे क्लास में आएँगे, कितने बजे बैठेंगे, कितने बजे नहीं बैठेंगे, फोन की घंटी बजेगी तो चाय पिलाएँगे, लेट से आएँगे तो क्या करेंगे आप, सैंडविच खिलाएँगे। ये क्या है? Law, set of rules. When the set of rules is passed by the legislature, it becomes statute. यही विधि जब विधायिका द्वारा पारित कर दी जाती है तो संविधि बन जाती है। तो what is law of evidence? It is a statute. क्या है ये? संविधि है, ये ध्यान रखना। इसका क्या मतलब हुआ? Every statute is a law, but not necessarily every law should be a statute. हर संविधि एक विधि होती है, लेकिन हर विधि संविधि हो या आवश्यक नहीं, हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। ध्यान रहेगा, मेरी बातें समझ में आ रही हैं? बहुत आसान सी सरल बातें हैं जो आपको समझना चाहिए। इस लॉ को हम कई पार्ट में डिवाइड करते हैं, या हम कहते हैं लॉ की साधारणतः दो ब्रांचेस होती हैं। कितनी ब्रांचेस? विधि की कितनी शाखाएँ होती हैं? दो शाखाएँ। कौन कौन सी? एक है प्रोसीजरल लॉ, प्रक्रिया विधि, एक है सब्सटेंटिव लॉ, इसे कहा जाता है मौलिक विधि। प्रोसीजरल लॉ प्रक्रिया के बारे में बात करता है, सब्सटेंटिव विधि रेमेडी, उपचार जिसे कहते हैं, और राइट्स, अधिकारों के बारे में बात करता है। इसको फर्दर हम आगे डिवाइड करते हैं क्रिमिनल प्रोसीजर लॉ में और सिविल प्रोसीजर लॉ में। इसको भी आगे हम फर्दर ऐसे डिवाइड करते हैं क्रिमिनल प्रोसीजर लॉ में और सिविल प्रोसीजर लॉ में। समझना ध्यान से, हाँ। एविडेंस कहां आता है? ये ये है या ये ये है? अरे कहो, ये तीसरे ही तरह का कहानी है। इसे हम कहते हैं एडजेक्टिव लॉ। क्या कहते हैं? Adjective law. बताओ, ये भी रह गया था। ये सब कहां काम में आएगा तुमको? इंटरव्यू में काम आएगा। कहां काम में आएगा? जहां आप ठीक से बात करो, जो आपको पूछा जाए। ये क्वेश्चन पूछा जाता है जनरली कि लॉ की कितनी ब्रांचेज होती हैं, तो मैंने सुना है साधारणतः लोग कहते हैं कि दो होती हैं, सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ। नहीं, लॉ की ब्रांचेज होती हैं substantive law and procedural law. फिर सब्सटेंटिव लॉ की दो ब्रांचेज हैं, civil substantive law, criminal substantive law. Procedural law की दो ब्रांचेज हैं, civil criminal law and procedural criminal law. जैसे हमारी CrPC, code of criminal procedure जो है, ये क्रिमिनल प्रोसीजरल लॉ का एग्जाम्पल है, और सिविल प्रोसीजर कोड जो है 1908 का, ये सिविल प्रोसीजर लॉ का पार्ट है।
फिर एडजेक्टिव लॉ क्या होता है? तो लिखिए adjective law is a law. Adjective law को विशेषणात्मक विधि कहेंगे हिंदी में, है ना, या आप ज्यादा बेटर है आप एडजेक्टिव ही लिखें तो ज्यादा अच्छा है। विशेषणात्मक, विशेष नहीं, विशेषणात्मक। अगर आपने हिंदी में ग्रामर पढ़ा हो तो एडजेक्टिव का मतलब विशेषण आप पढ़ते हो। तो ये special kind of procedural law है। कैसा है ये? विशेष प्रकृति का प्रोसीजरल लॉ। तो आप लिखना adjective law is a law which provides rule of procedure and practice, which provides rules, rules of procedure and practice. तो एडजेक्टिव लॉ, एडजेक्टिव विधि, विशेषणात्मक विधि ऐसी विधि होती है जो प्रक्रिया के नियमों का प्रतिपादन करती है। काहे का? प्रक्रिया के नियमों का प्रतिपादन करती है। ठीक बात। तो ये हुआ क्या एक्चुअली? प्रोसीजरल लॉ। लेकिन इन जनरल टर्म से प्रोसीजरल लॉ, इसलिए कहते हैं इसको एडजेक्टिव लॉ। क्या कहते हैं इसे? ये है तो प्रोसीजर का part, but it is not providing actually the procedure, it providing, it provides rules of the procedural law. CrPC में किसी को गिरफ्तार करके लाए कोर्ट में, और जब उससे एग्जामिनेशन होगा तो क्या बात पूछेंगे, कौन सी बातें एविडेंस में ली जाएँगी, कौन सी बातें नहीं ली जाएँगी, नियमों का संग्रह है। क्या है ये? सिर्फ रूल्स बता रहा है, एक्चुअल प्रोसीजर ये नहीं बता रहा। प्रोसीजर कहां मिलेगा? सीआरपीसी में। एग्जामिनेशन कैसे होगा? सीआरपीसी। अक्यूज को कैसे बुलाएँगे? सीआरपीसी। ठीक है, लेकिन उसको बुलाने के नियम क्या होंगे, कौन से प्रश्न पूछे जाएँगे, कौन से नहीं पूछे जाएँगे, कैसे पूछा जाना चाहिए, बताएगा एविडेंस। क्लियर मेरी बात समझ में आ रही है? मुझे उम्मीद है कि आपको बातें समझ में। अरे हुआ करो, हाँ, पता चलता रहे स्टूडेंट बैठे हैं कि गमले रखे हुए हैं। हाँ, तो पता चल रहा है अभिषेक ने गमले ही रख दिए हैं सारे स्टूडेंट्स की जगह। तो ये एडजेक्टिव लॉ है, आप इसे लिखें, लिखना according to, according to the honourable apex court, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार यह प्रक्रिया विधि है, it is a procedural law, यह प्रक्रिया विधि है, it is a procedural law. Case का नाम लिख लीजिए आप, लिखना हो तो Dataxiva versus state, D A T A X I V A, Dataxiva versus state. क्या डिसाइड किया? यह कैसा लॉ है? प्रक्रियात्मक विधि है, प्रोसीजरल लॉ है। Hence it may have the retrospective effect, अतः इसका भूतलक्षी प्रभाव हो सकता है। It may have retrospective effect, इसका भूतलक्षी प्रभाव हो सकता है।
लिख पाए आप? ठीक है। अब समझना एक बात और कि जब हम किसी कानून की बात करते हैं तो कानून दो तरह से होता है। एक होता है लेक्स फोरी और एक होता है लेक्स लोसाई, लेक्स लोकाई इसे कहते हैं, एल ओ सी आई। तो कैसा लेक्स फोरी और एक होता है लेक्स लोसाई। ये होता है the law which is applicable in a locality, कानून जो किसी स्थान विशेष पर आ, आ, लागू हो, इसे कहा जाता है law of the land. Lex loci को क्या कहते हैं? लॉ ऑफ द लैंड, स्थान विशेष की विधि। और लेक्स फोरई को कहा जाता है लॉ ऑफ द फोरम, मंच की विधि। क्या कहा जाता है? Law of the forum. तो हमारा एविडेंस एक्ट क्या है? लिखें case Bain versus White Raven and Furnace Junction का केस है, बहुत पुराना, 1850 का। क्या केस है? B A I N Bain versus White Raven, W H I T E R A V E N, White Raven and Furnace Junction, and F U R N E S S J U N C T I O N, Bain versus White Raven and Furnace Junction, 1850 का केस है। लिखिए, इसमें डिसाइड किया गया the law of evidence is lex fori law. The law of evidence is a lex fori law, साक्ष्य विधि मंचीय विधि है। It means it is the law of the place of the action. It means it is a law of the place of the action. मतलब हिंदी में क्या लिखा, यह उस म, उस स्थान पर लागू होती है जहां वाद कारण उत्पन्न हुआ हो। ठीक, तो लेक्स फोरी का एक मतलब और होता है जो मुझे बड़ा पसंद है, वो है the law which governs the forum. लिखिए, the law which governs the forum, मंच को शासित करने की विधि। यहां फोरम का मतलब कोर्ट है ना, the law which governs the court, जिससे कि न्यायालय शासित होगा। The law which governs, समझो जब आप जज बन के बैठोगे कहीं पर में एज ए मैजिस्ट्रेट, ठीक, आपके सामने दो तरह के लोग आएंगे। एक एडवोकेट होगा जो प्रोसिक्यूशन का एडवोकेट होगा, एक होगा जो डिफेंस का एडवोकेट होगा। प्रोसिक्यूशन वाला बोलता रहेगा ऐसा होना चाहिए, इसको सजा दो, डिफेंस वाला बोलता रहेगा इसे माफ कर दो, और आप क्या करोगे, सिर खुजाते रहोगे, करना क्या है इसमें। तो जिसको लॉ ऑफ एविडेंस पता होगा, ठीक है, वो कोर्ट को रूल करेगा। प्रोसिक्यूशन का विटनेस है तो वो, सॉरी, प्रोसिक्यूशन का एडवोकेट है तो वो, डिफेंस का एडवोकेट है वो, और आप हो तो आप। तो कोर्ट को कौन गवर्न करेगा? लॉ ऑफ एविडेंस गवर्न करता है। कौन से मैटर में?
किसी भी मैटर में, सिविल मैटर हो, क्रिमिनल मैटर हो, रेवेन्यू का मैटर हो, मतलब कई बार आपसे पूछा जाता है ना आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, सिविल या क्रिमिनल। हो सकता है आपका इंक्लिनेशन सिविल की तरफ ज्यादा हो, रूल्स, ऑर्डर, रेगुलेशन पढ़ने में आपको मजा आ रहा हो, किसकी प्रॉपर्टी में किसने कब्जा कर लिया, आपका पूरा दिमाग वही हो कि कैसे कब्जा करके 12 साल अपने कब्जे में रख लें, एडवर्स पोजीशन प्रूव करके बाद में मालिक हम ही बन जाएँ, दिमाग आप वहीं लगा रहे हो। कुछ को हो सकता है कि लूट, रॉबरी, चोरी, डकैती में मजा आ रहा हो, सजा देने में सीधे पनिशमेंट, 3 साल की जेल है ना, फांसी की सजा कब देंगे, कोई यही सोच रहा हो कब नींव तोड़ने का मौका मिलेगा। आपका इंक्लिनेशन किधर भी हो, सिविल की तरफ या क्रिमिनल की तरफ, मास्टरी किसमें चाहिए? लॉ ऑफ Evidence ब्रिज बनाता है दोनों पर, मींस बीइंग ए मैजिस्ट्रेट और बीइंग ए जज, आपको एक चीज जो आनी चाहिए वो है लॉ ऑफ Evidence. आप सिविल में हो तो भी, क्रिमिनल में हो तो भी, रेवेन्यू कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हो तो भी, और टैक्सेशन लॉयर हो तो भी, क्या आना चाहिए आपको? लॉ ऑफ Evidence. ये हर जगह एप्लीकेबल है, आपको जानना चाहिए। इसीलिए इसे कहा जाता है law, lex fori law means which governs the court, जो न्यायालय को शासित करता है वो कोई भी कोर्ट हो। क्लियर बात है? तो हमने क्या क्या समझा अभी? लॉ ऑफ Evidence क्या है? Adjective law means it provides the rules and rules of the procedure and practice, प्रक्रिया के नियम बताता है ये। पहली बात तो आपको ये समझ में आई। दूसरी बात तो आपको क्या पता चली, ये एक लेक्स फोरी लॉ है। कैसा है? कौन से केस में डिसाइड हुआ? आप याद कर लो, बेन वर्सेस व्हाइट रेवन, ठीक है, 1850, 1850, कब का है ये? 1850 का है ये बैन वर्सेस व्हाइट रेवन, जहाँ पहली बार ये बताया। दाता शिवा को याद कर लीजिए, जहाँ बताया कि ये प्रक्रियात्मक विधि है। कैसा लॉ है? प्रोसीजरल लॉ है ये, एडजेक्टिव लॉ प्रोसीजरल लॉ का एक पार्ट है। आपको ये भी समझ में आया कि एडजेक्टिव लॉ और प्रोसीजरल लॉ में क्या डिफरेंस होता है, और आपको ये भी समझ में आया कि प्रक्रिया विधि और सब्सटेंटिव लॉ, सारवान विधि में क्या अंतर होता है। अरे समझ में आया? नहीं आया तो पूछो एक बार, फिर समझाऊं मैं। आया समझ में? कोई बता दो एक डिफरेंस, प्रक्रिया विधि और सारवान विधि में क्या डिफरेंस है? कोई भी?
सर
हाँ
सर जो सारवान विधि होती है वो जनरली अधिकारों और ड्यूटीज़ को बताती है और जो प्रक्रिया विधि है उनका जो प्रक्रिया कैसे उनका पालन किया जाएगा या फिर उनके वायलेशन पे क्या प्रक्रिया होगी वो बताता है।
ठीक बात है। जैसे एग्जाम्पल के लिए क नाम के आदमी ने चोरी की, तो पहली बात तो अपराध की परिभाषा सब्सटेंटिव लॉ क्या देगा? डेफिनेशन ऑफ द ऑफेंस, कि चोरी क्या है, पता कैसे चलेगा चोरी हुई कि नहीं हुई। आम आदमी को तो यही समझ में आ रहा है चोरी हो गई, दूसरे के पास सामान है तो, तो डेफिनेशन में जाकर देखना पड़ेगा कि चोरी हुई, मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी हुआ, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, चीटिंग है, है क्या, हुआ क्या था। तो डेफिनेशन ऑफ ऑफेंस कौन देगा? सब्सटेंटिव लॉ। और रेमेडी यानी कितनी सजा मिलेगी ये कौन बताएगा?
सब्सटेंटिव लॉ, दोनों ही सब्सटेंटिव लॉ बताएगा। लेकिन चोरी हो जाने के बाद आगे क्या करना है ये कौन बताएगा? प्रोसीजरल लॉ, कि पुलिस के पास कैसे जाएंगे, पुलिस कैसे काम करेगी, कोर्ट कैसे शुरू होगा, कोर्ट में सुनवाई कैसे होगी, कौन सी बात की जाएगी, कौन सी बात नहीं की जाएगी, कौन बताएगा? ये बताएगा प्रोसीजरल लॉ। तो आपको समझ में आया एडजेक्टिव लॉ, प्रोसीजरल लॉ और सब्सटेंटिव लॉ में क्या डिफरेंस है, लेक्स फोरी और लेक्स लोसाई में क्या डिफरेंस है आपको पता होगा। लेक्स लोसाई जो है हमारा स्थानीय विधि है, लॉ ऑफ द लैंड, इसको फिर हम दो तरह से बांटते हैं, समझना ध्यान से। लेक्स लोसाई को हम बांटते हैं, एक तो general law of the land, क्या कहते हैं इसे? किसी स्थान, किसी देश, किसी राज्य के लिए साधारण विधि, वो पूरे देश पर लागू होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए IPC, Indian Penal Code, एक जनरल लॉ है, या सीआरपीसी एक जनरल लॉ है। लेकिन लेक्स लोसाई का दूसरा पार्ट होता है law of the land which is applicable to a special locality, उसे कहते हैं स्थानीय विधि। एक समझना, स्थान की विधि और एक स्थानीय विधि। जैसे IPC लेक्स लोसाई है, लॉ ऑफ द लैंड है, पूरे भारत पर लागू है। लेकिन एमपी लैंड रेवेन्यू कोड लोक लो, लेक्स लोसाई का पार्ट है which is applicable to a special locality Madhya Pradesh. कहां लागू है वो? सिर्फ मध्य प्रदेश पर। उसे कहा जाता है स्थानीय विधि। मुझे उम्मीद है कि आपको बातें समझ में आ रही हैं।